Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान और प्रोजेक्ट पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे बुने। अब देखिए इन तीन फंदों में से देखिए जो फर्स्ट के दो फंदे हैं इनको वापस लेफ्ट नीडल में ऐसे उतारेंगे और इस धागे को यहाँ पे पीछे कर लेंगे। फिर इन दो फंदों को ऐसे राइट नीडल में वापस उतार लेंगे। ये देखिए, फिर देखिए धागा आगे करेंगे अपनी साइड और नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। तो देखिए एक, दो और तीन, ये तीन फंदे उल्टे बुने। तीन फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए तीन फंदों में से आगे के दो फंदे हम वापस ऐसे लेफ्ट नीडल में उतारेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे और इन दो फंदों को फिर लेफ्ट नीडल से राइट नीडल में शिफ्ट कर लेंगे ऐसे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे। नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुन लेने हैं, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे। फिर देखिए तीन फंदे जो उल्टे बुने उनमें से दो फंदे वापस हमने ऐसे लेफ्ट नीडल में उतारने हैं, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर इन दो फंदों को ऐसे राइट नीडल में वापस शिफ्ट कर लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुन लेने हैं। ये देखिए तीन फंदे उल्टे बुने, इन तीन फंदों में से देखिए आगे के दो फंदे उतारेंगे लेफ्ट नीडल में, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर जो फंदे हमने लेफ्ट नीडल में उतारे उनको हमने राइट नीडल में शिफ्ट कर लेना है, फिर धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमने तीन फंदों पे सेम प्रोसेस रिपीट करना है, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदे ऐसे वापस लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे आगे वाले, फिर धागा पीछे करेंगे और इन दो फंदों को फिर जो लेफ्ट नीडल में है राइट नीडल में शिफ्ट कर लेंगे, फिर लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो, अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे, ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुन लेने, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे बुने। अब तीन फंदों में से देखिए आगे के दो फंदे हम वापस ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे, फिर इन दो फंदों को ऐसे राइट नीडल में वापस शिफ्ट कर लेंगे। यही पैटर्न हमें आगे रिपीट करना है। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। अब बैक साइड से जो फोर्थ रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.